नमस्कार दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपको बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको CRT TV के अंदर कैसे नया किट को इंस्टॉल किया जाता है पूरा प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाने वाला हूं। और आज की ये वीडियो देखने के बाद आप किसी भी CRT TV के अंदर नया किट को इंस्टॉल कर पाओगे। अभी देखिए ये जो टीवी है कचरे से उठा के लेकर आया है, मतलब कबाड़ी वालों के पास से, और इसके अंदर ये वाला बोर्ड लगा हुआ था पहले, और अभी इसके जगह पे हम नया बोर्ड को डालेंगे। लेकिन उससे पहले इस बोर्ड का कंडीशन देख लीजिए कि कितना कचरा हुआ है, मतलब कचरे वाला भी नहीं लेगा, ऐसा कंडीशन हो चुका है। तो मैं इसको मैं साइड में रख देता हूँ क्योंकि इसको बेचने के बाद पचास रुपीज़ हमें मिलेंगे और इसके अंदर जो कंपोनेंट्स है वो हम बाद में इस्तेमाल कर लेंगे। अभी हमारे पास ये जो बोर्ड देख रहे हो, अभी के लिए ये वाला बोर्ड सबसे अच्छा चल रहा है मार्केट में, इसलिए हमारे पास इसी वाला बोर्ड को रखता हूँ। अगर आपके CRT TV के लिए कोई बोर्ड चाहिए तो आप हमारे ऑनलाइन स्टोर से ले सकते हो। अल्ट्रा स्लिम का भी बोर्ड आपको मिल जाएंगे। इंडिया से आप किसी भी कोने से क्यों ना हो, आप हमारे वेबसाइट से ऑर्डर कर दीजिए। पाँच से सात दिन के अंदर आपके पास ये फ्रेश कंडीशन में बोर्ड पहुंच जाएगा। अभी देखिए इस बोर्ड के अंदर जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है काफ़ी बढ़िया है, और इसके अंदर जो मेन आईसी लगा हुआ है ना वो सिक्स पी आर सिक्स का लगा हुआ है। और अगर हम बात करें इसका ई एच टी के बारे में, ये ई एच टी टेन टेन का लगा हुआ है, जो कि काफ़ी कॉमन, दोनों आईसी ही कॉमन आईसी है, यानी कि सभी जो चाइना टीवी होते हैं ना उसके अंदर लगा हुआ रहता है। अगर आपको ये वाला सारे सामान खरीदना है तो आप हमारे Dip Electronics LAB online store से खरीद सकते हो। ऑनलाइन में सबसे सस्ता में आपको हमारे ही वेबसाइट से मिलेंगे। खरीदने से पहले आप दो चार जो ऑनलाइन का वेबसाइट होता है ना, आप चेक करके देख लीजिएगा कि ऑनलाइन पे कहाँ से सस्ता मिल रहा है सबसे ज़्यादा, जहाँ से सस्ता मिले वहीं से आप खरीदिएगा, ताकि आपको जेन्युइन माल मिले, ये भी आप चेक कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग अपने टीवी के अंदर ये स्नेयर किट को इंस्टॉल करने से पहले हमें थोड़ा सा देख लीजिएगा कि ये जो हमारा आ, मतलब पिक्चर ट्यूब है, ये पिक्चर ट्यूब का कंडीशन कैसा है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये वाला जो टीवी है ये कचरे से उठाकर लेकर आए हैं, क्योंकि जो कचरे वाला है ना उनको पता था कि इसका पिक्चर ट्यूब सही रहेगा, इसलिए हमारे पास लेकर आया है। अभी फिलहाल के लिए इसका जो हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली जो कनेक्शन होता है उसके लिए जो दो चार मतलब वायर लगा हुआ है, मैं पहले वाला को वायर को मैं काट लूँगा। और काटने के बाद अभी हमें पता नहीं है कि ये वाला पिक्चर ट्यूब सही कंडीशन में है भी या नहीं, तो हमें इसको चेक करने के लिए ना हम इसके अंदर सोल्डर नहीं करेंगे। सोल्डर करेंगे तो हमारा बोर्ड ख़राब भी हो सकता है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको जोड़ के मैं बोर्ड के साथ कनेक्शन करके देखूंगा और ये भी देखूंगा कि पिक्चर ट्यूब के अंदर कोई भी पिक्चर बन रहा है कि नहीं। अगर ऐसा हुआ कि पिक्चर नहीं ना बने तो हम क्या करेंगे कि इस बोर्ड को अब हम खोल लेंगे और खोल के पैकिंग करके रख लेंगे। तो चलिए बहुत ही सिंपल सा कनेक्शन होता है। हमें अभी इसको टेस्ट करने के लिए पिक्चर ट्यूब को हमें टोटल पांच कनेक्शन करना होता है और बेस लगाना पड़ता है। पांच कनेक्शन मतलब सबसे पहले हम ई एच टी कैप को लगाएंगे, तो ई एस टी कैप लगाने का प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। आप इस तरीके से पकड़िए और इसके अंदर ई एस टी कैप को डाल दीजिए। ये हमारा पहला कनेक्शन हो गया। दूसरा कनेक्शन हम यहाँ पे बेस लगाएंगे और बेस भी हमारा सेम टू सेम है, हम सिंपली इसके अंदर डाल देंगे। ये हमारा बेस भी लग गया है। अब तीसरा हम वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल का जो कनेक्शन होता है वो हम करेंगे और इसके साथ सारे चीज़ मिल जाती है। जब आप बोर्ड खरीदोगे तो बोर्ड के साथ ही आपको ये भी कॉर्ड मिल जाएंगे, उसके बाद पावर कॉर्ड मिल जाएंगे, सेंसर भी मिल जाएंगे और स्पीकर्स का कनेक्शन करने के लिए आपको वायर्स मिल जाएंगे। अभी देखिए हम ये इस कनेक्टर को यहाँ पे डालेंगे और रेड वायर को हम मतलब रेड वाला जो कनेक्टर है ये इस वायर मतलब यहाँ पे डालेंगे। देख लीजिए आपको बहुत ही अच्छे से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम कहाँ पे बिठाएंगे, यहाँ पे देखिए ये कनेक्शन हो गया। अब जहाँ पे जो वायर वाला लगा हुआ था कलरिंग का, वही सेम कलर का कनेक्शन कर देंगे। अगर आपको नहीं पता है कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल का कनेक्शन कौन सी होती है तो आप हमारा पिछले वीडियोस देख सकते हो, जहाँ पे मैंने विस्तार से बता के रखा हूँ कि पिक्चर ट्यूब का जो भी फंक्शंस और फीचर्स होता है वो कैसे काम करता है। अगर पिक्चर ट्यूब के अंदर कॉयल ख़राब हो जाए तो उसको कैसे रिपेयर किया जाता है, हमने एक एक वीडियो डाल के रखा हूँ एक प्लेलिस्ट बना के, और उस प्लेलिस्ट के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ CRT TV repairing का ही काम आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि मैं ज़्यादा CRT TV repairing का काम नहीं करता हूँ, ज़्यादातर ज़्यादा मैं LCD LED TV का रिपेयरिंग का काम करता हूँ। लेकिन मुझे ये चीज़ पसंद आया कि ये जो पिक्चर ट्यूब आया है ना, हमें अभी पता नहीं है कि ये सही है या ख़राब कंडीशन में है, तो इसी चीज़ को लिए मैंने इसको ठीक करने के लिए राज़ी हो गया। और हमारे पास तो पिक्चर ट्यूब का जो ड्राइवर होता है यानी कि जो मदरबोर्ड होता है वो तो हमेशा रहता है। देखिए चार कनेक्शन हो गया है। अब सबसे बड़ी जो कनेक्शन हमें करना होता है वो ग्राउंड का। अगर अपने ग्राउंड का कनेक्शन नहीं करोगे तो तुरंत बाद हमारा पिक्चर ट्यूब भी ख़राब हो सकती है या हमारा मदरबोर्ड भी ख़राब हो सकती है। इसलिए जब भी आप कोई भी CRT TV के अंदर नया बोर्ड डाल रहे हो या पुराना बोर्ड रिपेयर कर रहे हो, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि उसका बॉडी हमारे ग्राउंड के साथ अटैचमेंट होना चाहिए। जो मदरबोर्ड होता है और जो हमारा पिक्चर ट्यूब का जो बॉडी होता है उसका ग्राउंड कनेक्शन आपको करना ही पड़ेगा, नहीं तो ये खतरा हो रहने का चांसेस रहता है पिक्चर ट्यूब खराब होने का। तो इसलिए ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए हम यहाँ पे टेप कर देंगे क्योंकि ये परमानेंटली फिक्स हो चुका है, चाहे वो हमारा पिक्चर ट्यूब सही कंडीशन में रहे या ख़राब कंडीशन में, उसमें हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब मैं इसको मैं सोल्डर कर दूंगा क्योंकि यहाँ पे हमें कोई कनेक्टर नहीं है, इसलिए हमें सोल्डर ही करना पड़ेगा। तो यहाँ पे बेस के साथ ये ग्राउंड कनेक्शन हमने कर दिया हूँ। तो अब ये तो हो गई हमारा कनेक्शन कंप्लीट। अब लास्ट में हमें क्या करना है, इसको टेस्ट करने के लिए जो पावर कॉर्ड मिल रहा है उस पावर कॉर्ड को हमें लगाना है। और यहाँ पे ग्राउंड कनेक्शन हम सही से कर चुका हूँ, आप देख भी सकते हो ऊपर का ऊपर से लेकर नीचे तक। अब ये देखिए पावर कॉर्ड भी हमें इस वाली बोर्ड के साथ ही मिल जाती है, इसलिए हमें अलग से कोई भी पावर कॉर्ड खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब सिंपली हम यहाँ पे पावर कॉर्ड लगा देंगे और पावर कॉर्ड लगाने के बाद यहाँ पे स्विच को हम एक बार प्रेस करेंगे और स्विच को प्रेस करने के बाद हम इसके अंदर एसी कॉर्ड लगा देंगे। और एसी कॉर्ड लगाने के बाद आपको मैं लेकर चलता हूँ अपने जो सीरीज बल्ब है, क्योंकि अभी मैं सीरीज में लगाया हूँ ताकि कोई खतरा ना रहे। अगर शॉर्ट वगैरह रहेगा तो हमारा बोर्ड बच जाएगा, पिक्चर ट्यूब भी बच जाएगा। अभी देखिए हमारा एसी लाइन का जो बल्ब है थोड़ा सा ग्लो कर रहा है। थोड़ा सा ग्लो करने के साथ साथ यहाँ पे जो फिलामेंट है, ये फिलामेंट भी जल रहा है। देखिए अंदर से हल्का फिलामेंट जल रहा है। इसका मतलब यह है कि पिक्चर ट्यूब तो सही होना चाहिए। तो चलिए आग, आगे चलते हैं और देखते हैं कि हमारा पिक्चर ट्यूब के अंदर पिक्सल बनता है कि नहीं। यहाँ पे देखिए डिस्प्ले आ चुका है। अभी इसका फोकस और ब्राइटनेस हमें सेट मैच करना पड़ेगा अपने पिक्चर ट्यूब के हिसाब से। तो इसका जो नॉब होता है ये स्टिक अंदर लगा हुआ रहता है, तो उसको घुमा के हमने इसको सेट कर दिया हूँ। और सेट करने के बाद अभी ये देखिए कि जो पिक्चर तो देखने को मिल रहा है दोस्तों, लेकिन पिक्चर हमें नीचे की तरफ ज़्यादा देखने को मिल रहा है, अंदर मतलब अंदर चला गया है पिक्चर। और लेफ्ट और राइट और नीचे और ऊपर चारों साइड का जो पिक्चर है हमारा अंदर चला गया है। तो इसको ठीक करने के लिए इस रिमोट के जो मिलता है इस किट के साथ रिमोट, उसका सर्विस मेनू में जाएंगे और सर्विस मेनू में जाने के बाद इसका जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली जो पिक्चर होता है ना, मतलब पिक्चर का हाइट और विड्थ, इसको हमें छोटा बड़ा करके इसको सेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे सेटिंग्स दिया हुआ है, तो इसका कम ज़्यादा करके मैं आपको दिखाता हूँ और पिक्चर आपको छोटा बड़ा करके भी दिखा देता हूँ ताकि आपको पता चले। यहाँ पे देखिए अब ये पिक्चर आ चुका है। अब इसको छोटा बड़ा करने के लिए मैं चलता हूँ वर्टिकल लाइन पर और वर्टिकल लाइन पर जाने के बाद इसको कम करता हूँ और देखिए थोड़ा थोड़ा करके कम कर रहा हूँ और देखिए ये पिक्चर छोटा हो गया, मतलब ये साइड सेट हो गया। अब लेफ्ट एंड राइट को मैं सेट कर देता हूँ और उसके बाद मैं आपको फाइनली दिखाता हूँ कि हमारा ये पिक्चर और टीवी के अंदर से साउंड कैसा सुनने को मिल रहा है। हालांकि मैं साउंड तो नहीं सुनाऊंगा क्योंकि अगर साउंड सुनाएंगे तो वो कॉपीराइट आने का चांसेस रहता है, इसलिए मैं साउंड को अवॉइड करता हूँ। अगर हमारा वीडियो चला के दिखाएंगे तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर हमारा वीडियो नहीं है तो हम कोई भी गाना चला के नहीं दिखाऊंगा, नहीं तो कॉपीराइट तो पक्का ही आएंगे। तो देखिए दोस्तों हमारा जो पिक्चर ट्यूब तो सही है। अगर आपको यहाँ तक वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर इसी प्रकार के वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। और दोस्तों मैं आपको और एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आप में से अगर किसी को भी CRT TV का पार्ट चाहिए तो आप हमारे ऑनलाइन स्टोर से खरीद सकते हो और ख़रीदने के बाद आप कोई नोट भी लिख सकते हो कि हमें जल्दी चाहिए तो उसका भी अवेलेबल है। आप देखिए पिक्चर का क्वालिटी देखिए कैसा है, क्योंकि ये हमारा पिक्चर ट्यूब बहुत दिन से पड़ा हुआ था कचरे के अंदर, तो इसको उठने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मैं लगभग दुकान के अंदर एक दिन तक इसको टेस्ट करूंगा, चला के रखूंगा और एक दिन बाद मैं इसको डिलीवर कर दूंगा। यहाँ पे देखिए एवी का कनेक्शन करने के लिए पीछे साइड यहाँ पे दो स्क्रू के मदद से यहाँ पे चिपका दिया हूँ। अब इसका जो सेंसर को हमने कहाँ पे लगाया हूँ ये भी दिखा देता हूँ, क्योंकि इसका सेंसर का भी लगाना जरूरी है। यहाँ पे देखिए ये हमारा सेंसर बटन, हम बटन का कनेक्शन नहीं करेंगे क्योंकि बटन का कोई ज़रूरत नहीं है हमारे इस टीवी के अंदर, रिमोट से ही सब काम हो जाएगा, इसलिए इसका बटन हम तो नहीं लाए हैं। लेकिन इसका जो सेंसर है जो रिमोट से काम करेगा उसको मैं कैसे इसके अंदर फिक्स करूंगा ये भी आप देख लीजिए। यहाँ पे देखिए हमने सेंसर को यहाँ पे एक स्क्रू के मदद से यहाँ पे फिक्स करा हूँ, क्योंकि इसी मतलब इस साइड में ही हमारा एक कांच लगा हुआ है, जिसके बाद हमें क्या मिलेगा, ये इसके अंदर जो रेड लाइट एलईडी दिया हुआ है वो हमें देखने को मिलेंगे बाहर से। और यहाँ पे देखिए ये जो स्पीकर पहले से लगा हुआ था ये दोनों पैरेलल में कनेक्शन करा हुआ था, तो एक जगह से इसको मैं कनेक्शन कर दूंगा यहाँ पे। हालांकि यहाँ पे दो जगह दिया गया है, एक लेफ्ट एंड राइट के लिए, लेकिन पहले से जो कनेक्शन करा हुआ था हमने वही कर दिया हूँ, हमने दूसरा चीज़ नहीं करने के लिए गया। देखिए एक ही कनेक्टर से दो स्पीकर्स चलेगा। और अब मैं इस डब्बे को लगा देता हूँ। डब्बे को लगाने से पहले इसका जो एवी का कनेक्शन कहाँ पे करना होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये भी सॉकेट के जस्ट बगल में एक मतलब कनेक्टर दिया हुआ है, उसके साथ आपको एवी को कनेक्शन कर लेना पड़ेगा। और अब देखिए कि इसका पिक्चर क्वालिटी कितना मस्त हमें देखने को मिल रहा है। और गोल्ड स्टार का पहले से भी दिखा था, अभी ये देखिए ये इंडिकेटर देखिए कितना ज़बरदस्त हमें देखने को मिल रहा है। तो ये जो वीडियो है ना आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को सारे जगह पर शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि बाकी लोगों को भी पता चले कि एक नया CRT TV के अंदर कैसे नया किट को डाला जाता है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि मैं इसको सबसे पहले टेस्ट करूंगा, तो मैंने इसको टेस्ट करने के बाद सारे जो जगह था ना वर्टिकली जो जहाँ पे सोल्डर नहीं करा था, सिर्फ वायर को जोड़ के रख दिया था, उस जगह पर मैंने सोल्डर कर दिया हूँ। और सोल्डर करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा फूटा था तो इसको भी मैं ब्लॉक कर दिया हूँ। और जहाँ पे पहले से जो मतलब जहाँ से चूहा हुआ घुसने का चांसेस रहता उस जगह को मैं ब्लॉक कर दिया हूँ। और उसके बाद अभी आपको फाइनल इस तरीके से देखने को मिलेंगे। अभी मैं थोड़ा सा साउंड भी सुना देता हूँ आपको।
नॉलेज को मैं अपने रिपेयरिंग बिजनेस में इस्तेमाल करता हूँ ताकि हमारा।